हेलो दोस्तों, नमस्कार, गुड मॉर्निंग, सुप्रभात। मैं Netram NR current GK classes में आपका स्वागत करता हूं। दोस्तों आज 10 अप्रैल 2021 के जितने भी महत्वपूर्ण प्रश्न बन सकते थे उन सभी का इस वीडियो में डिस्कशन करेंगे। दोस्तों यहाँ पर मैं जो भी प्रश्न लाता हूँ बहुत ही अच्छे लेवल के प्रश्न होते हैं, जिनके बारे में अलग से फैक्ट बताता हूँ, अलग से जानकारी देता हूँ, जिससे आपका स्टैटिक पोर्शन बहुत ही ज़्यादा मजबूत होता है। दोस्तों प्रश्नों के साथ साथ में मैं करीब दो से तीन प्रश्न प्रश्न से संबंधित जानकारी देता हूं। साथ ही दोस्तों अंत में 20 से 25 क्वेश्चन जो स्टैटिक जीके और साइंस के होते हैं वो कराता हूं। तो दोस्तों आप परीक्षा में अच्छा स्कोर पाएंगे और परीक्षा के लिए बहुत अच्छी तरह से आप प्रिपेयर कर पाएंगे खुद को। तो दोस्तों बढ़ते हैं आज के मोटिवेशनल क्वोट की तरफ। ज़िंदगी से मुझे यही सिखाया है, मेहनत करो, रोको मत, और हालात कैसे भी हों क्यों न हो किसी के आगे झुको मत। दोस्तों हालात कैसे भी हों किसी के आगे झुकना नहीं है और मेहनत करो। मेहनत करने वालों की कभी हार नहीं होती है। दोस्तों अपने लक्ष्य को प्राप्त करोगे, अपने मंजिल को प्राप्त करोगे, मेहनत करना जरूरी है। बढ़ते हैं दोस्तों आज के पहले प्रश्न की तरफ। ये देखिए आज का पहला प्रश्न बहुत अच्छा प्रश्न है। हाल ही में डिजिट इंश्योरेंस के ब्रांड एम्बेसडर कौन बने हैं? तो दोस्तों डिजिट एम्बेसडर डिजिट जो इंश्योरेंस कंपनी है उसके ब्रांड एम्बेसडर बने हैं दोस्तों विराट कोहली। ऑप्शन बी इसका सही आंसर है। विराट कोहली डिजिट इंश्योरेंस के ब्रांड एम्बेसडर बने हैं। डिजिट इंश्योरेंस के जो संस्थापक और अध्यक्ष हैं दोस्तों वो कामेश गोयल हैं। कामेश गोयल ये डिजिट इंश्योरेंस कंपनी के अध्यक्ष और संस्थापक हैं। इसकी स्थापना 2016 में, इस कंपनी की स्थापना 2016 में और इसका मुख्यालय जो मुख्यालय है वो बेंगलोर, बेंगलोर में इसका मुख्यालय है। बढ़ते हैं दोस्तों कुछ प्रश्न इससे संबंधित। वीवो के ब्रांड एम्बेसडर कौन है? तो दोस्तों वीवो के भी ब्रांड एम्बेसडर विराट विराट कोहली हैं वीवो के ब्रांड एम्बेसडर। सन फार्मा के ब्रांड एम्बेसडर कौन है? तो दोस्तों पंकज त्रिपाठी, पंकज त्रिपाठी ये सन फार्मा के ब्रांड एम्बेसडर हैं। प्रश्न नंबर अगला देखिए, इसी का तीसरा प्रश्न, रणवीर सिंह रणवीर सिंह किस कंपनी के ब्रांड एम्बेसडर हैं? तो दोस्तों यहाँ पर था गेम्स गेम्स 24 इंटू सेवन के ब्रांड एम्बेसडर कौन है? तो दोस्तों रणवीर सिंह, रणवीर सिंह। प्रश्न दोबारा से सुन लीजिए, प्रश्न था गेम्स 24 इंटू सेवन के ब्रांड एम्बेसडर कौन थे, कौन है? रणवीर सिंह। आगे बढ़े, प्रश्न नंबर दो, हाल ही में आईपीएल 2021 से सबसे आईपीएल 2021 पहले बीसीसीआई के भ्रष्टाचार रोधी इकाई प्रमुख के रूप में नियुक्त किया गया है। तो दोस्तों किसे नियुक्त किया गया है? इसका सही आंसर दोस्तों ऑप्शन बी, ऑप्शन बी इसका सही आंसर है शब्बीर हुसैन शेखदाम। शब्बीर हुसैन शेखदाम को हाल ही में बीसीसीआई के भ्रष्टाचार रोधी इकाई का प्रमुख नियुक्त किया है। दोस्तों जो शब्बीर हुसैन शेखदाम है ये गुजरात के पूर्व पुलिस महानिदेशक हैं और ये 1973 बैच के आईएएस, आईएएस अधिकारी हैं। दोस्तों 2010 में गुजरात जीडीपी से संबंधित 2010 में गुजरात जीडीपी से सेवानिवृत्त हुए हैं दोस्तों। और ये किसकी जगह लेंगे? तो दोस्तों पूर्व जो डीजीपी हैं, डीजीपी अजीत सिंह, अजीत सिंह, उनका कार्यकाल समाप्त 31 मार्च को हो गया है और अभी इन्होंने इस पद के लिए इनको चुना गया है। ऑप्शन बी इसका सही आंसर है शब्बीर हुसैन शेखदाम। आगे बढ़ते हैं, हाल ही में पी प्रश्न, पहला जो प्रश्न है वो देखते हैं, हाल ही में पीईएसबी के रूप में कौन नियुक्त किया है? तो दोस्तों नियुक्त किया है मल्लिका श्रीनिवास, मल्लिका श्रीनिवास को चुना गया है। प्रश्न दो देखिए, हाल ही में किसे ओएनजीसी के सीएमडी के रूप में अतिरिक्त कार्यभार संभाला है? तो दोस्तों ये किसने संभाला है ओएनजीसी के? तो दोस्तों सुभाष कुमार, सुभाष कुमार ने ये कार्यभार संभाला है। आगे बढ़ते हैं, भारत की पहली महिला क्रिकेट कमेंटेटर जिनका हाल ही में निधन हो गया है कौन थी? तो दोस्तों हाल ही में जो पहली महिला क्रिकेट कमेंटर थी चंद्रा नायडू, चंद्रा नायडू ऑप्शन सी, उनका निधन हो गया है। पहली वो कमेंट्री उन्होंने की थी दोस्तों राष्ट्रीय चैंपियन बॉम्बे, राष्ट्रीय चैंपियन बॉम्बे और इंदौर में एमसीसी के बीच उन्नीस सौ सतहत्तर, नाइनटीन सेवेंटी सेवन में एक मैच के दौरान उन्होंने कमेंट्री की थी। और दोस्तों ये देश के पहले टेस्ट कप्तान सी के नायडू की बेटी हैं, सी के नायडू की ये बेटी हैं। आगे बढ़ते हैं दोस्तों, अगर हम सी के नायडू की बात करें तो उन, उन्होंने जो चंद्रा नायडू है उन्होंने सी के नायडू पर बुक एक लिखी है book C K Naidu a daughter remembers, C K Naidu a daughter remembers, ये बुक लिखी है चंद्रा नायडू ने। आगे बढ़ते हैं, हाल ही में किसे सिडबी के अध्यक्ष और प्रबंध निदेशक के रूप में नियुक्त किया है? तो दोस्तों सिडबी के अध्यक्ष और प्रबंध निदेशक के रूप में एस रमन, ऑप्शन बी इसका सही आंसर है, एस रमन को चुना गया है। एस रमन तीन साल, तीन साल के लिए इस पद के लिए चुने गए हैं और या अगले आदेश तक इनको चुना गया है। सिडबी दोस्तों भारतीय लघु उद्योग विकास बैंक है। इसकी स्थापना दो अप्रैल, इसकी स्थापना दो अप्रैल 1990 को और इसका जो मुख्यालय है वो लखनऊ में है, लखनऊ उत्तर प्रदेश में, लखनऊ उत्तर प्रदेश में इसका मुख्यालय है। दोस्तों एस रमन जो वर्तमान में पहली सूचना उपयोगिता, उपयोग, उपयोगिता national e governance service limited के सीईओ हैं वर्तमान में, और हाल ही में उनको अभी सिडबी के अध्यक्ष और प्रबंध निदेशक के रूप में नियुक्त किया गया है। आगे बढ़ते हैं, प्रश्न नंबर पाँच, हाल ही में प्रधानमंत्री मुद्रा योजना को कितने साल पूरे हुए हैं? तो दोस्तों हाल ही में जो प्रधानमंत्री मुद्रा योजना है उसको छः साल, ऑप्शन बी इसका सही आंसर है, छः साल पूरे हुए हैं। ये शुरू हुई थी दोस्तों आठ अप्रैल, आठ अप्रैल दो हज़ार पंद्रह को पूरी शुरू हुई थी और अभी इसको छः साल पूरे हो गए हैं। योजना के तहत गैर कारपोरेट, गैर कृषि लघु सूक्ष्म उद्योगों को ऋण के रूप में दस लाख रुपए, दस लाख रुपए प्रदान किए जाते हैं और ये तीन श्रेणियों में दिए जाते हैं दोस्तों, शिशु, किशोर और तरुण। उद्देश्य इसका है भारत के युवाओं में उद्यमिता को बढ़ाना, ये इसका उद्देश्य है। आपसे पूछ लिया जाए कि प्रधानमंत्री मुद्रा योजना का उद्देश्य क्या है, तो दोस्तों भारत में युवाओं में उद्यमिता को बढ़ाना देने के लिए ये इसका उपयोग है, उद्देश्य है। योजना की उपलब्धियाँ क्या क्या रही दोस्तों? योजना के शुभारंभ के बाद उन्नीस चौदह पॉइंट नाइन सिक्स, चौदह पॉइंट छियानवे लाख करोड़ रुपए की धनराशि के अट्ठाईस पॉइंट अड़सठ, अट्ठाईस पॉइंट सिक्स एट करोड़ से अधिक ऋण स्वीकृत किए जा चुके हैं। आगे बढ़ते हैं दोस्तों, कुछ इससे संबंधित प्रश्न देखिए। प्रधानमंत्री किसान सम्मान निधि योजना कब शुरू की गई? तो दोस्तों ये एक फरवरी, एक फरवरी 2019 को शुरू की गई। प्रधानमंत्री जन धन योजना ये कब शुरू की गई? तो दोस्तों ये अट्ठाईस अगस्त, अट्ठाईस अगस्त 2014 को ये शुरू की गई। प्रधानमंत्री उज्ज्वला योजना कब शुरू की गई? तो दोस्तों प्रधानमंत्री जो उज्ज्वला योजना है ये एक मई, एक मई 2016 को शुरू की गई थी। आगे बढ़ते हैं, प्रश्न नंबर छः, सरकार ने किस महाकवि की तपस्थली को मौजूदा नाम महमूदपुर को बदलकर परासौली करने की मंजूरी दे दी है? तो दोस्तों सही आंसर है ऑप्शन ए, ऑप्शन ए इसका सही आंसर है सूरदास, सूरदास इसका सही आंसर है। उत्तर प्रदेश उत्तर प्रदेश में मथुरा की गोवर्धन तहसील के निकट स्थित महमूदपुर गांव का नाम अब आधिकारिक तौर पर बदलकर परासौली कर दिया गया है। यह गांव महाकवि सूरदास की कर्मस्थली के रूप में विख्यात है और सूरदास ब्रज रामस्थली विकास समिति परासौली मथुरा पिछले चार दशक से गांव का नाम बदलने की मांग कर रही थी और अभी दोस्तों वो मांग स्वीकार कर ली गई है और इसका नाम परासौली रख दिया गया है। ऑप्शन ए इसका सही आंसर है। प्रश्न नंबर सात देखिए, निम्नलिखित में से किस टीम ने भारत के पूर्व हॉकी कोच हरेंद्र सिंह को अपना कोच नियुक्त किया है? तो दोस्तों अमेरिकी जो पुरुष हॉकी टीम है, option A, option C, option C इसका सही आंसर है। अमेरिकी पुरुष हॉकी टीम ने भारतीय टीम के पूर्व प्रशिक्षक हरेंद्र सिंह को अमेरिकी पुरुष टीम का नया कोच बनाया है। दोस्तों हरेंद्र सिंह को साल 2012 में द्रोणाचार्य द्रोणाचार्य पुरस्कार से भी सम्मानित किया जा चुका है और वे 2017-18 तक भारत की सीनियर टीम के कोच भी रहे हैं। इसके अलावा भारत की महिला टीम को भी प्रशिक्षण दे चुके हैं, जो भारत की महिला टीम है उसके भी कोच रह चुके हैं। आगे बढ़ते हैं दोस्तों, भारतीय हॉकी टीम के वर्तमान कोच कौन हैं? तो दोस्तों भारतीय हॉकी टीम के जो वर्तमान कोच हैं वो कौन हैं? दोस्तों ये ग्राहम ग्राहम रीड हैं। ग्राहम रीड जो ऑस्ट्रेलिया के हैं, ऑस्ट्रेलिया के ये हैं दोस्तों। आगे देखिए, भारतीय हॉकी टीम के वर्तमान कप्तान कौन हैं? तो दोस्तों ये मनप्रीत सिंह, मनप्रीत सिंह भारतीय जो हॉकी टीम है उसके वर्तमान में कप्तान हैं। आगे बढ़ते हैं, भारतीय रिजर्व बैंक जो आरबीआई है ने पेमेंट बैंकों के लिए डिपॉजिट लिमिट को एक लाख रुपए से बढ़ाकर कितने लाख रुपए कर दिया है? तो दोस्तों दो लाख रुपए कर दिया है। पेमेंट बैंकों के लिए जो डिपॉजिट लिमिट है उसको बढ़ा दिया है। आरबीआई ने पेमेंट बैंकों के लिए डिपॉजिट लिमिट को एक लाख से बढ़ाकर अभी दो लाख कर दिया है। यह रात आरबीआई के ने तत्काल प्रभाव से दी है दोस्तों। आगे बढ़ते हैं, आरबीआई के पहले गवर्नर कौन थे? तो दोस्तों आरबीआई के पहले गवर्नर की बात हुई है तो दोस्तों ये ऑसबॉर्न, ऑसबॉर्न स्मिथ थे, ऑसबॉर्न स्मिथ थे दोस्तों। और प्रश्न दो देखिए, आरबीआई के भारतीय गवर्नर कौन थे? तो दोस्तों पहले भारतीय गवर्नर की बात हुई है दोस्तों, पहले भारतीय governor C D Deshmukh, C D Deshmukh थे। और वर्तमान के में पूछ लिया जाए कि वर्तमान में भारतीय जो रिजर्व बैंक है वर्तमान में भारतीय जो रिजर्व बैंक है उसके अध्यक्ष वो गवर्नर कौन है? तो दोस्तों शक्तिकांत दास, शक्तिकांत दास जो 25वें नंबर के गवर्नर हैं। दोस्तों अभी थोड़ी सी आज तबीयत थोड़ी सी लूज है तो आप एडजस्ट कीजिए। आगे बढ़ते हैं। सीआरपीएफ शौर्य दिवस निम्न में से किस दिन मनाया जाता है? तो दोस्तों सीआरपीएफ का जो शौर्य दिवस है वो हर साल 9 अप्रैल, 9 अप्रैल को मनाया जाता है। पूरे भारत में सीआरपीएफ शौर्य दिवस के रूप में इसको मनाया जाता है। 2021 में छप्पनवा, छप्पनवा सीआरपीएफ शौर्य दिवस मनाया जा रहा है दोस्तों 9 अप्रैल को। और सीआरपीएफ की एक छोटी टुकड़ी ने 9 अप्रैल 1965 को पाकिस्तान के खिलाफ जो कच्छ का रण है उसमें 34 पाकिस्तानी सैनिकों का सफाया किया था। यह पहली बार था जब पूर्ण रूप से पैदल सेना की टुकड़ी ने पाकिस्तान की सेना के विरुद्ध सफाई ल-, सफल लड़ाई लड़ी थी और उन्हीं की श्रद्धांजलि देने के लिए उन बहादुर सैनिकों के लिए इसमें सीआरपीएफ के जो छः जवान थे उस छः जवानों ने अपनी जान गंवाई दी, गंवा दी थी और उनको श्रद्धांजलि देने के लिए शौर्य दिवस हर साल मनाया जाता है। आगे बढ़ते हैं। प्रश्न नंबर 10, जनजातीय स्वास्थ्य सहयोगात्मक अनमाया का शुभारंभ किसने किया? तो दोस्तों संजीव कुमार, संजीव कुमार। दोस्तों ऑप्शन देखिए, इसके ऑप्शन में संजीव कुमार नहीं है। ऑप्शन देखिए दोस्तों, ऑप्शन डी इसका सही आंसर है। ऑप्शन डी स्वास्थ्य मंत्री डॉक्टर हर्षवर्धन। जनजातीय स्वास्थ्य सहयोगात्मक अनमाया का शुभारंभ किसने किया है? तो दोस्तों स्वास्थ्य मंत्री डॉक्टर हर्षवर्धन, केंद्रीय स्वास्थ्य मंत्री हैं हर्षवर्धन सिंह। उन्होंने 7 अप्रैल 2021 को वीडियो कॉन्फ्रेंसिंग के माध्यम से जनजातीय स्वास्थ्य सहयोगात्मक अनमाया का शुभारंभ किया है। आगे बढ़ते दोस्तों, जो हमारा आज का प्रश्न रहेगा जिसका जवाब आपको कमेंट बॉक्स में देना है। प्रश्न देखिए दोस्तों, हाल ही में किसे वैज्ञानिक अनुसंधान जी डी बिरला पुरस्कार से सम्मानित करने किया जाएगा? तो दोस्तों ऑप्शन आपके सामने है, दिनेश कुमार खाबरा, के सिवान, प्रोफेसर सुमन चक्रवर्ती, रंजीत दिसाले। ऑप्शन सही चुनना और कमेंट बॉक्स में लिखना है। कल के प्रश्न की बात करते हैं, हाल ही में किस राज्य ने मेरा मास्क मेरी सुरक्षा अभियान शुरू किया है? तो दोस्तों ये मध्य प्रदेश, ऑप्शन सी इसका सही आंसर था। मध्य प्रदेश ने मेरा मास्क मेरी सुरक्षा अभियान शुरू किया है। आगे बढ़ते हैं दोस्तों, जो हमारे साइंस के प्रश्न रहेंगे, करीब 10 प्रश्न साइंस के रहेंगे। बहुत ही बेहतरीन प्रश्न है दोस्तों, ये बहुत ही इंपॉर्टेंट प्रश्न है। देखिए प्रश्न दोस्तों, पहला जो प्रश्न है हमारा, वो प्रश्न पहले देखते हैं, हाइड्रोमीटर, हाइड्रोमीटर यंत्र से क्या मापा जाता है? तो दोस्तों हाइड्रोमीटर से आपेक्षिक घनत्व, आपेक्षिक घनत्व मापा जाता है। पानी में साबुन घोलने से पृष्ठ तनाव पर क्या प्रभाव पड़ता है? दोस्तों ये कम हो जाता है, पृष्ठ तनाव घट जाता है। पटाखों में लाल रंग किस तत्व की उपस्थिति के कारण होता है? तो दोस्तों स्ट्रॉन्शियम, स्ट्रॉन्शियम की उपस्थिति के कारण ये ऐसा होता है। अगर पूछ लिया जाए पटाखों में हरा रंग किसकी उपस्थिति के कारण होता है, तो दोस्तों ये बेरियम की, बेरियम की उपस्थिति के कारण होता है। पोमोलॉजी किससे संबंधित विज्ञान है? तो दोस्तों पोमोलॉजी में फलों का अध्ययन, फलों का अध्ययन किया जाता है पोमोलॉजी में। आगे बढ़ते हैं, प्रश्न नंबर पाँच, स्टील पर जिंक की परत चढ़ाने को क्या कहते हैं? तो दोस्तों उसको गैल्वेनाइजेशन, गैल्वेनाइजेशन, गैल्वेनाइजेशन के नाम से जाना जाता है। सिरके में कौन सा अम्ल होता है? तो दोस्तों सिरके में जो अम्ल होता है वो एसिटिक अम्ल होता है, एसिटिक, एसिटिक अम्ल होता है सिरके में। आगे बढ़ते हैं, प्रश्न नंबर सात, टमाटर में फलों का लाल रंग किसके कारण होता है? तो दोस्तों ये लाइकोपिन के कारण, लाइकोपिन के कारण टमाटर का लाल रंग होता है। शुद्ध सोना कितने कैरेट का होता है? तो दोस्तों 24 कैरेट का होता है शुद्ध सोना। आंसू में कौन सा एंजाइम होता है? तो दोस्तों लाइसोजाइम, लाइसोजाइम ये आँखों का जो आंसू होता है उसमें ये एंजाइम पाया जाता है। किसकी कमी के कारण बर्फ पर चलना कठिन होता है? तो दोस्तों घर्षण की कमी के कारण, घर्षण की कमी के कारण बर्फ पर चलना कठिन होता है। प्रश्न अगले देखिए दोस्तों, जो स्टैटिक जीके के होंगे, पृथ्वी से दिखाई देने वाला सबसे चमकीला ग्रह कौन सा है? पृथ्वी से जो चमकीला ग्रह दिखाई देता है दोस्तों वो शुक्र ग्रह है, शुक्र, शुक्र ग्रह है। कपास के लिए उपयुक्त मिट्टी कौन सी है? तो दोस्तों कपास के लिए जो उपयुक्त मिट्टी है उसको काली मिट्टी, जिसको रेगुर मिट्टी के नाम से जाना जाता है। कुचिपुड़ी नृत्य शैली मुख्य, मुख्य किस राज्य से संबंधित है? तो दोस्तों ये आंध्र प्रदेश, आंध्र प्रदेश से संबंधित है। आगे बढ़ते हैं, इंडियन नेशनल कांग्रेस के प्रथम अध्यक्ष कौन थे? तो दोस्तों Vyomesh Chandra Banerjee, W C Banerjee, W C Banerjee या उनको बोलते हैं व्योमेश चंद्र बनर्जी, ये इंडियन नेशनल कांग्रेस के प्रथम अध्यक्ष अठारह सौ पिचासी में जब कांग्रेस का निर्माण हुआ या कांग्रेस का गठन हुआ। निर्विरोध चुने जाने वाले एकमात्र राष्ट्रपति कौन थे? तो दोस्तों नीलम, नीलम संजीव, नीलम संजीवा रेड्डी, ये एकमात्र राष्ट्रपति थे जो निर्विरोध चुने गए थे। मानव निर्मित प्रथम रेशा कौन सा है? तो दोस्तों मानव निर्मित प्रथम रेशा जो है वो नाइलॉन है, नाइलॉन मानव निर्मित प्रथम रेशा है। आगे बढ़ते हैं, किस माध्यम में प्रकाश की चाल सर्वाधिक होती है? तो दोस्तों निर्वात में, निर्वात में प्रकाश की चाल सर्वाधिक होती है। नोबेल पुरस्कार किस वर्ष शुरू हुए? तो दोस्तों 1901 में नोबेल पुरस्कार शुरू हुए थे। आगे बढ़ते हैं, राष्ट्रपति को शपथ कौन दिलाता है? राष्ट्रपति को जो शपथ दिलाता है वो सर्वोच्च न्यायालय का जो मुख्य न्यायाधीश है, सर्वोच्च न्यायालय का जो मुख्य न्यायाधीश है वो शपथ दिलाता है। इंडियन मिलिट्री अकादमी कहाँ स्थित है? तो दोस्तों ये देहरादून में, देहरादून में स्थित है। डेविस कप का संबंध किस खेल से है? तो दोस्तों ये टेनिस, टेनिस जो खेल है उससे संबंधित है डेविस कप। आगे बढ़ते हैं, प्रश्न नंबर बारह, पंचतंत्र का लेखक कौन थे? दोस्तों पंचतंत्र के जो लेखक थे वो थे विष्णु शर्मा, विष्णु शर्मा पंचतंत्र के लेखक थे। रक्षा, राष्ट्रीय रक्षा अकादमी, राष्ट्रीय जो रक्षा अकादमी है कहाँ स्थित है? तो दोस्तों ये खड़गवासला पुणे, खड़गवासला पुणे में स्थित है। प्रश्न नंबर चौदह, डिस्कवरी ऑफ इंडिया पुस्तक के लेखक कौन है? तो दोस्तों Jawaharlal Nehru, J L N Jawaharlal Nehru. Bharat छोड़ो आंदोलन कब शुरू हुआ? तो दोस्तों आठ अगस्त, आठ अगस्त 1942 को भारत छोड़ो आंदोलन शुरू हुआ। रामचरितमानस किसने लिखी? तो दोस्तों रामचरितमानस तुलसीदास, तुलसीदास ने लिखी थी। आगे बढ़ते हैं, प्रश्न नंबर सत्रह, ज्ञानपीठ पुरस्कार किस क्षेत्र से संबंधित है? तो दोस्तों साहित्य, साहित्य से संबंधित है ज्ञानपीठ पुरस्कार। भारत का मानक समय रेखा कौन सी है? तो दोस्तों भारत की जो मानक समय रेखा है वो साढ़े बयासी, साढ़े बयासी जो डिग्री है, साढ़े बयासी डिग्री पूर्वी देशांतर, पूर्वी देशांतर ये भारत का मानक समय रेखा है। प्रश्न नंबर उन्नीस, मोनालिसा किसकी प्रसिद्ध पेंटिंग है? तो दोस्तों ये Leonardo da Vinci, Leonardo da Vinci की प्रसिद्ध पेंटिंग है। राष्ट्रीय मतदाता दिवस कब मनाया जाता है? तो दोस्तों ये 25 जनवरी को, 25 जनवरी को मनाया जाता है। भारत परमाणु अनुसंधान केंद्र कहाँ स्थित है? तो दोस्तों ये ट्राम्बे, ट्राम्बे मुंबई, ट्राम्बे मुंबई में स्थित है। बांदीपुर अभ्यारण्य किस राज्य में स्थित है? बांदीपुर जो अभ्यारण्य है वो कहाँ स्थित है? कर्नाटक में स्थित है दोस्तों, कर्नाटक में ये स्थित है। चेचक ये लिखा हुआ है दोस्तों, चेचक के टीके की खोज किसने की? तो दोस्तों एडवर्ड जेनर, एडवर्ड जेनर ने टीके की खोज की, जो चेचक का टीका है उसकी खोज एडवर्ड जेनर ने की थी। आगे बढ़ते हैं, भूस्थिर उपग्रह की ऊंचाई कितनी होती है? तो दोस्तों ये छत्तीस हजार, छत्तीस हजार किलोमीटर, छत्तीस। एटीएम का पूर्ण रूप क्या है? पच्चीसवां देखिए, automated teller machine, automated, automated teller machine, teller machine ये एटीएम का फुल फॉर्म है। दोस्तों मैं आशा करता हूँ वीडियो आपको आवाज़ अच्छी लगी होगी। वीडियो को लाइक करें, शेयर करें और हमारे चैनल को सब्सक्राइब करें। सभी के लिए धन्यवाद।